इसलिए ये कहा जा रहा है क्योंकि चाइना स्पेस एजेंसी को जटका लगा है जब टेस्टिंग रॉकेट की की जा रही थी तो रॉकेट फट गया क्या हुआ ग्राफिक्स के जरीए जादा बताएंगे मिल्कुले से सवाल खड़े होते कभी भी चीनी चीजों पर भरोसा ना करें देखिए चीन का अंतरिक शेजिंसी को जटका त्यान लुक्त्री रॉकेट का परिक्षन जो है वो फेल होते हुए नजर आया और बताते आपको परिक्षन के दुरान लॉंच पैट से ये जो रॉक रॉकेट का ये पूरा का पूरा मलबा इसलिए देखिए लगातार यहापर आप इस पूरे बाबने को लेकर जाज़ क्योंगे लेकिन सबसे बड़ी बात की चीन के अंतरिक्ष एजेंसी को एक बड़ा चटका फिलान आपर लगाए तो तियान लॉक 3 का परिक्षन हो रहा और वो फेल हो गया है टेस्टिंग के दौरान एजेंसी फेल हुई है जिसके बाद बड़ा जटका लगा है मलबा गिराद हुआ धुआ रॉकेट हो गया और ऐसे में सवाल खड़े होते हैं कि जब परिक्षन इतनी ट्रेनिंग के बाद किया जा रहा था तो वो फेल क्यों ह हुआ रेपोर्ट देखिए हम तकनीक के ना तो कोई विरोधी है ना चीन के बेवज़क के आलोचक मगर जो सच है वो तो सच है क्योंकि जो चीन भारत को आँख दिखाने की कोशिश करता है उसकी पोल आया दिन खुल जाती है भारत का इसरो जहां सब से सस्ते और महफूज लाँचिंग के लिए जाना गई रॉकेट का मलबास सिंचुआन प्रांग के गाउं के उपर गिरता हुआ देखा गया है इसका वीडियो अब सोचल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वाइरल वीडियो में दावा किया जा रहा है कि तियान लॉंग 3 रॉकेट पहले चरण में ही फेल हो गया वीडियो में रॉकेट का एक बड़ा हिस्सा गिरता हुआ भी दिख रहा है इसमें कई इस्थाने लोग दर के मारे जान बजाकर भागते वे नजर आए स्पेस पाइनियर तियान लॉंग 3 रॉकेट के लॉंच के लिए एक बिल्डप के रूप में अपना परिक्शन कर रहा था और तब ही ये खांसा हो गया रॉकेट के टुकड़े कई जगह गिरे जंगल में धमाके के साथ गिरे रॉकेट से लोग हैरान हो गए गनी मत रही कि किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं आई है प्यूर और पूर्ड रिपब्लिक भारत